साथियों, जैसा कि हम जानते हैं कि हिंदी भारत ही नहीं, विस्तु की एक प्रमुख भासा है, क्या आप इसके विसे में कुछ जानते हैं? क्योंकि ये भारत की एक प्रमुख भासा है, साथियों इसी पर कुछ संचिप्त चर्चा करेंगे। साथियों हम जानते हैं कि हिंदी जो है भारत की एक प्रमुख भासा है और भारत की राज भासा है राश्ट्र भासा नहीं है इसे संबिदान में राश्ट्र भासा का दर्जा नहीं दिया गया इसे राज भासा का दर्जा दिया गया केंद्री इस्तर पर भारत में ये दूसरी सबसे बड़ी आधिकारिक भासा अंग्रेजी के बाद इसका नमबर है ये हिंदुस्तानी भासा की एक मानिकी कृत रूप है जिसमें संस्कृत के तस्सम तथा तद्वो सब्दों का प्रियोग अधिक है और अर्बी फार्शी सब्द कम है हिंदी संब्दानिक रूप से भारत की राजभासा और भारत की सबसे अधिक बोली और समझे जाने वाली भासा है हाला कि हिंदी भारत की राष्ट भासा नहीं है क्योंकि भारत के संबिदान में किसी भी भासा को ऐसा दर्जा नहीं दिया गया था चीनी भासा के बाद ये विस्व में सबसे अधिक बोली जाने वाली भासा भी है किन्तु एथना लोग के अनुसार हिंदी विश्व की तीसरी सबसे अधिक पोले जानी वाली भासा है विश्व आर्थिक मंच की गर्णा के अनुसार ये विश्व की दस सक्तिसाली भासाओं में से एक भासा है प्रोफेसर महावीर सरण जैन ने अपने हिंदी अम उर्दू का अद्वयत सिर्शक आलेक में हिंदी की विद्पत्ति पर विचार करते हुए कहा है कि इरान की प्राचीन भासा अवेस्ता में साध्वनी नहीं बोली जाती थी सा को हा के रूप में बोला जाता था जैसे संस्कृत के असुर सब्द को वहां अहुर कहा जाता था अफगानिस्तान के बाद सिंदु नदी के इस पार हिंदुस्तान के पूरे इलाके को प्राचीन फार्शी साहित में भी सिंध न कहके हिंद और हिंदुस के नामों से पुकारा गया है तता यहां की किसी भी वस्तु भासा विचार को एडजेक्टिब के रूप में हिंदीक कहा गया सिंधीक नहीं हिंदीक जिसका मतलब है हिंद का यहीं हिंदीक सब्द अर्बी से होता हुआ ग्रीक भासा में इंदिके इंदिका लेटिन भासा में इंदिया तथा अंग्रेजी में इंडिया बन गया अर्भी एवं पार्सी साहित में भारत यानि हिंद में बोले जाने वाली भासाओं के लिए जबाने हिंदी पद का उपयोग हुआ है भारत आने के बाद अर्भी पारसी बोलने वालों ने जबाने हिंदी, हिंदी जबान अत्वा हिंदी का प्रयोग दिल्ली आगरा के चारो और बोली जाने वाली भासा के अर्थ में किया भारत के गैर मुस्लिम लोग तो इस शेत्र में बोले जाने वाले भासा रूप को भाखा नाम से पुकारते थे हिंदी नाम से नहीं साथियों ये हुई हमारी भासा हिंदुस्तान की भासा हिंदी का संचिप्त बेवरान अभी के लिए बस इतना ही दन्यवाद